सीट से बीजेपी के प्रत्याशी kailash choudhary आज अपना नामांकन दाखिल करने वाले हैं। आदर्श स्टेडियम में नामांकन सभा का आयोजन किया जाने वाला है। सभा के बाद जुलूस के साथ ही वो नामांकन दाखिल करने पहुंचेंगे। लेकिन जैसा कि नियम कहता है कि जो निर्वाचन अधिकारी का कार्यालय है वहां से 100 मीटर की दूरी पर ही जुलूस को रोक दिया जाएगा। फिलहाल बाड़मेर जैसलमेर के निर्वाचन अधिकारी के कार्यालय के बाहर अभी बैरिकेडिंग कर दी गई है, क्योंकि आज एक बड़े नेता अपना नामांकन दाखिल करने आने वाले हैं। बीजेपी के प्रत्याशी kailash choudhary आज अपना नामांकन दाखिल करने आने वाले हैं। ऐसे में प्रदेश स्तरीय नेता उनके साथ मौजूद होंगे और बीजेपी के कई नेता हैं जो उनके साथ इस जुलूस का हिस्सा बनने वाले हैं। उनकी नामांकन सभा में कई बड़े नेता संबोधित करेंगे और बाड़मेर जैसलमेर सीट पर बीजेपी के पक्ष में माहौल बनाने की आज कोशिश होने वाली है। तो kailash choudhary का आज नामांकन, क्योंकि आज ही से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो रही है और जिन 13 सीटों का हमने जिक्र किया, ये वो 13 सीटें हैं जहां दूसरे चरण में मतदान होना है और दूसरे चरण में उन सीटों पर मतदान होना है जिनमें बाड़मेर जैसलमेर भी है, जोधपुर भी है, पाली भी है, जालौर भी है, उदयपुर भी है, बांसवाड़ा भी है, चित्तौड़गढ़ भी है, भीलवाड़ा भी है, इसी के साथ कोटा भी है और बात की जाए और भी दूसरी सीटों की जिसमें झालावाड़ और बारां सीट भी आ जाती है। तो ऐसी कुल मिलाकर 13 सीटें हैं जहां पर दूसरे चरण में मतदान होने वाला है। अजमेर सीट भी उनमें से एक है, अजमेर भी दूसरे चरण में ही मतदान होने वाला है। वहीं अगर बात पहले चरण की की जाए तो पहले चरण में बीकानेर, गंगानगर, चूरू, नागौर, सीकर और इसके अलावा झुंझुनू, जयपुर शहर, जयपुर ग्रामीण, भरतपुर, अलवर और इसके अलावा दौसा। तो आप देखिए कि भारतीय जनता पार्टी की ओर से जहां आज kailash choudhary अपना नामांकन दाखिल करने वाले हैं, तो उमेद राम जो हैं वो भी अपना नामांकन आने वाले समय में दाखिल करेंगे और वो विपक्ष के प्रत्याशी हैं। ऐसे में ये बीजेपी वर्सेस कांग्रेस की जो लड़ाई है वो हमें देखने को मिलने वाली है।